अज मैं बनाने वाली हूँ आटे का चीला यह बहुत ही टेस्टी होता है और हम इसे आटे से बनाएंगे तो यह बहुत हेल्दी भी होने वाला है और बहुत ही कम तेल का यूज करके आज हम इसे बनाएंगे तो चली देखते हैं किसे कैसे बनाना है इसे बनाने के लिए मैंने यहां पे दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ले लिया है अब हम इसे एक बर्तर में डाल देंगे साथी तीन कटी हुई हरी मिर्च एक टोरी मैंने यहां पे आटा लिया है इन सब को अच्छे से मेक्स कर लेंगे आधा चमच हल्दी पाउडर नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी सी लाल मेच और अब इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे पेस्ट के हमें इसे बहुत ही पतला पेस्ट इसका बनाना है तो इस इसे थोड़ा थोड़ा पानी करके इसे मिक्स करते हुए एक पतला से इसका पेस्ट बना लेंगे इस तरीके से इसे मिक्स कर लें अगर आपको इसमें हल्दी का कलर थोड़ा कम लग रहा हो तो आप हल्दी थोड़ी सी और आड कर सकते हैं यहां पे मैंने थोड़ी सी हल्द आट कर लिए और मैंने इसका पेस्ट बना लिया हुढ, इसे मिक्स कर इंगे उच्छ से लिए जिसे कि इसमे बिल्कूल भी लंच ना रहे हुआ तो यह दिखे इतना पफ़ला पेस्ट हमें चाहिए तो अब यह बनकर तयार है इसे हम पांच मेट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे और आप पांच मेट के बाद इसे एक बार अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे और तवे को रख देंगे गैस पर हाई फ्लेम पे जब तवा गरम हो जाए उस पे डाल देंगे थोड़ा सा तेल और इससे इस तरीके से हिलाके पूरे तवे पे फैला लेंगे अब एक कडशुल से या फिर लैडल से इसे इस पर डाल देंगे और इसे इस तरीके से फैला देंगे जिससे कि ये पतला हो जाए यहाँ पर आप गैस का फ्लेम मीडियम या हाई रखें तो जब यह थोड़ा सा पक जाए तो इस पर थोड़ा सा तेल अड़ कर देंगे और अब आप देख सकते ही किनारों से हो गया है तो इसे अब इस तरीके से करके पलट देंगे ऐसे इसे दूसरी साइड में पलट देंगे इससे साइड में कितने अच्छे से हो गया है इसे इस तरीके से हलकी प्रेस करते हुए जबाएंगे कि यह दूसरी साइड में भी अच्छे इससे पगका है जिस तरीके से वना तान政 Γाल को हुआ है यहां पर अपने इसका फ्ले अमीड genial object तो यह दिखिए यह दूसरी साइड में भी अच्छे से पक गया है और अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे हम इस तरीके से एक और बना लेंगे और जब भी हम जितने भी चिले हमें बनाने हैं थोड़ा थोड़ा तेल हमें एड करेंगे इस पर नहीं तो जमारा चिला है वह बनेगा नहीं अच्छे से निकलेगा नहीं तो इस तरीके से इसे हिला लेंगे और इस पर फिर से पेस्ट डाल लेंगे इसे इस तरीके से फैला लें नहीं तो यह बीच में मोटा हो जाएगा तो यह खाने में अच्छाने लगेगा तो यह दिखिए यह इस तरीके से होने लगा है एक साइड में इस तरीके से इसके किनारों को छुडा लेंगे जब यह पक जाएगा तभी हमें इसे छुडाना है नहीं तो अगर आप पहले छुडाएंगे तो यह बीच से तूट भी सकता है इसे इस तरीके से बीच बीच से छुडाते रहें स्टेखरें,ajde एडोशाय कि आपकर कैं़ा, बीच ळचते पखें, थोड़ा सा तेल लगा देंगे and टेसे पालोशाय के लापने हैं. से आप बсемने nella cutie, पढ़ने बीच लगा से दोपने क्या किस दोसी आप हैं पूरा एक शेप में थोड़ा थोड़ा किनारों पर टेल वाल तो उससे वह चाहिए इस तरीके से इस साइड में पका है उसी तरीके से वह दूसी साइड में भी अच्छ से पक जाएगा इसे क्लेट में निकाल लेंगे अब यह पक चुका है तो हमारा चिला बनकर तयार है यह देखिए यह दूसरी साइड में भी कितने अच्छे से हो गया है